Hello and welcome to our channel. तो यहाँ पे आज हम बात करेंगे 35 बाई छियासठ फीट के Homeplan की। इसके अंदर क्या-क्या बनाया है वो डिटेल में आपको दिखाएँगे हर चीज़। कॉलम डिटेल के साथ जो आप ब्लिंकिंग होते देख रहे हैं, ये हमारे कॉलम डिटेल है। और पूरी डिटेल के साथ आपको चाहिए तो आप हमसे प्लान बाय कर सकते हैं। फिलहाल इस प्लान को देख लें, इसके अंदर क्या-क्या वो आपको हम इस वीडियो में समझा देते हैं। तो इस प्लान की जो चौड़ाई है 35 फीट है और लंबाई छियासठ फीट है। इसके अंदर हमारे तीन बेडरूम, किचन, स्टोर रूम, एक बड़ा हॉल, सीढ़ियाँ और डबल टॉयलेट बाथरूम बनाए गए हैं कॉमन यूज के लिए, और आपका अटैच एक बेडरूम के साथ भी इसको बनाया गया है। फ्रंट में कार पार्किंग के लिए ओपन स्पेस है, आप चाहें तो अलग से भी बनवा सकते हैं इसी में कार पार्किंग के लिए स्पेस। पीछे भी लगभग सवा पाँच फीट का स्पेस छोड़ दिया गया है वेंटिलेशन के लिए, और बेस्ट Homeplan है आप ये इस साइज का। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार हटा के, जैसे कि हम यहाँ से कॉलम हटा देते हैं, कुछ चीज़ें हैं टेक्स्ट मैं हटा देता हूँ यहाँ से। ये देखें अगर आप, अभी फ़िलहाल ये हमारा सिंपल प्लान आपको दिखाई दे रहा है। तो इसकी जो बाहरी दीवारें हैं वो नौ इंच की रहेंगी, कुछ दीवारें चार इंच की रहेंगी। और यहाँ पे आपको अगर आप डिटेल के साथ देखना चाहें तो डिटेल के साथ भी इसको देख सकते हैं। कौन सी जो जैसे कि किचन है हमारा 10 बाई 10 फीट है, लेकिन इसके अंदर पीछे जाने के लिए पैसेज है। किचन के अंदर से ही आठ बाई साढ़े दस फीट लगभग एक स्टोर रूम है। पीछे चौदह बाई पौने पंद्रह फीट का एक बेडरूम है जिसके साथ अलमारी दी गई है और हाल के अंदर से सीढ़ियाँ दी गई हैं। उसके बाद यहाँ पे एक बाथरूम है कॉमन यूज के लिए। चलिए मैं इसको दिखा देता हूँ आपको थोड़ा सा पूरी डिटेल के साथ। तो यहाँ पे एक बाथरूम है, उसके बाद यहाँ पे एक कॉमन यूज के लिए टॉयलेट है और इसके पीछे ओटीएस दिया गया वेंटिलेशन के लिए यहाँ से। और ये जो टॉयलेट है ये गेस्ट रूम के साथ अटैच किया गया है। फ्रंट में गेस्ट रूम है, एक आपका पर्सनल बेडरूम हो जाएगा, साथ में अलमारी हो जाएगी। यहाँ एक स्लैब डाला गया डिजाइन के लिए और फ्रंट में कार पार्किंग के लिए पूरा स्पेस रहेगा। तो दोस्तों ये है आज का हमारा डिजाइन, ग्राउंड फ्लोर का डिजाइन है ये। इसके ऊपर का प्लान आपको चाहिए, आप ये प्लान भी हमसे ले सकते हैं, इसके ऊपर का भी चाहिए तो आप बनवा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को अगर आपने पसंद किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें।